तो कल की क्लास का जो एक्चुअली पार्ट फाइव वाला वीडियो है ना, वो रिकॉर्ड नहीं हुआ है, ठीक है? बट हाँ ऑब्वियस है मेरे पास बैकअप में वो स्टोर है। तो बैकअप में उसको लाइव स्ट्रीम करने के लिए मुझे अपने एक से डेढ़ घंटे उसके प्रति समर्पित करने पड़ेंगे, वो भी कंप्लीट शांति में। तो ऑब्वियस है कि तुम्हें Part 6 पहले मिलेगा और Part 5 तुम्हें बाद में मिलेगा, बट Part 5 डन है मेरे पास, वो मिल जाएगा तुम्हें। तो आज की क्लास में हम लोग नॉमेनक्लेचर सीखेंगे आप लोगों के कुछ बचे कुचे फंक्शनल ग्रुप्स का, जैसे कि एसिड हैलाइड्स, इसके हम लोग नॉमेनक्लेचर अभी सीखने वाले हैं, जिसे लोग एसिड हैलाइड्स बोलने के बजाय आप ये भी कह सकते हो, आप इसको एसाइल हैलाइड आप ये भी कहते हो, राइट। अच्छा, दूसरा नॉमेनक्लेचर जो हम यहाँ से सीखेंगे that would be आपका एमाइड्स, और जो तीसरा नॉमेनक्लेचर आज हम लोगों को सीखना है that is anhydrides. अगर ये तीन नॉमेनक्लेचर हम लोगों के जल्दी हो गए, जल्दी मतलब एक घंटे से अगर पहले हो गए, तो आज की ही क्लास में हम लोग जो आपके कुछ मिसलेनियस नॉमेनक्लेचर हैं जैसे एसिड हाइड्राजाइड और एसिड अजाइड, इनको भी आज पढ़ के फुर्सत कर देंगे। वो इसीलिए पढ़ के फुर्सत कर देने को मैं कह रही हूँ क्योंकि कैसा है, फिर कल की क्लास से हम लोगों को जो नॉमेनक्लेचर सीखने होंगे ना, वो सिर्फ नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स वाले नॉमेनक्लेचर सीखने हैं, यानी कि साइनाइड का या आइमीन्स का और अमाइंस का, नाइट्रो का, ये इस प्रकार के। तो फिर मैं ये कह सकती हूँ कि कल की क्लास के बाद आप लोगों का जो IUPAC Nomenclature है ये ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। मैंने यहाँ पे वर्ड ऑलमोस्ट इसीलिए यूज़ किया क्योंकि मिसलेनियस कुछ ऐसे नाम होते हैं आप लोगों के ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, जैसे साइक्लिक ईथर्स होते हैं, ठीक है, इनके नॉमेनक्लेचर हम लोगों को सीखने हैं, बट उतना वीडियो हमारा लॉन्ग नहीं जाएगा, शॉर्ट सी क्लास में हम लोग इसको सीख लेंगे। साइक्लिक ईथर्स के नॉमेनक्लेचर आपको देखने रहेंगे। और उसके बाद अगर तुम लोगों के पास कल को अ, कोई ऐसी रिंग आ जाती है, जैसे अभी आगे जाके तुम लोगों को रिंग्स के साथ तुम्हारा वास्ता पड़ेगा, पीरिडीन क्या होता है, I think ये सब चीज़ें मैं वैसे बता चुकी हूँ। तो कोशिश मैं यही करूँगी कि कल की क्लास के बाद आपका IUPAC Nomenclature ख़त्म हो जाए। हाँ, एक क्लास मुझे और लगेगी तुम लोगों को सेक, टर्ट, ब्यूट, ये वाले जो वर्ड्स होते हैं कॉमन नेम, कि सेक कब लगाते हैं, प्रॉप कब लगाते हैं, ये सॉरी प्रॉप कह रही हूँ, नियो कब लगाते हैं, टर्ट कब लगाते हैं, ये सारे शब्दों का प्रयोग के लिए आपको एक क्लास मुझे लगने वाली है। और एक तीसरी क्लास हमको लगेगी जिसमें मैं तुम्हें कुछ एग्जाम्पल्स ले लूँगी IUPAC Nomenclature के, मिक्स्ड क्लास, छोटी सी मिक्स्ड क्लास। सो कोशिश यही करेंगे कि बाय मंडे, क्योंकि मैं सैटरडे और संडे को मैं ऑफ लूँगी तो उस दो दिन मैं क्लास नहीं लूँगी, ठीक है। कोशिश मैं ये कहूँगी कि कल के कल ही जितना मैक्स टू मैक्स मैं दे सकती हूँ वो दे दुआ के इस चीज़ को ओवर करें।
बराबर। बल्कि आज ही मैं कोशिश करूँगी जितना मैं मैक्स टू मैक्स कर सकती हूँ, कल मेरा मिनिमम रहे और कल के कल ये क्लास खत्म, ताकि फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड्स हम लोग हमारे न्यू चैप्टर की तरफ मूव कर सके, that will be general organic chemistry, ठीक है। General organic chemistry and isomerism, ये दोनों हम लोग साइड बाय साइड पढ़ेंगे, क्योंकि जब आप जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ोगे तब आपको आइसोमेरिज्म की नीड पड़ेगी। तो अभी कैसा है, थोड़ा सा पेन लगेगा और लॉकडाउन है, घर में काम ही क्या है तुम लोगों के पास, तो ज़्यादा टाइम दे के ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को कवर अप कर लो, ताकि बाद में तुम लोगों को मिनिमम टाइम देना पड़े, ठीक है। चलो अब बकवास कम करते हैं, आगे कंटिन्यू करते हैं। तो फटाफट एक बार देख लेते हैं, ये तीन नॉमेनक्लेचर करते वक्त आप लोगों को पहचानना कैसे है कि आपके पास जो गिवन सब्सटेंस है वो आप लोगों का एसिड हैलाइड है कि आपका अमाइड्स है कि आपका एनहाइड्राइड्स है, ठीक है। अमाइड्स भी वैसे नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड है, बट आज ही कवर कर लेते हैं क्योंकि उसमें C double bond O group involve है, राइट, इसीलिए। तो अगर मैं एसिड हैलाइड्स की बात करूं तो अगर आप लोगों के पास R C double bond O है और यहाँ पे आपने कोई हेलोजन अटैच करके रखा है, ठीक है, like fluorine, chlorine, bromine, iodine, ये इस तरीके का कोई एक्स यहाँ पे क्या है आप लोगों का, अगर कोई हेलोजन है तो इस पर्टिकुलर कंपाउंड को आप कहते हो एसाइल हेलाइड, या फिर आप इसको क्या कहते हो आप लोगों का एसिड हेलाइड्स, बराबर ये होता है पार्ट। अच्छा एक मिनट, थोड़ा ये अर्जेंट कॉल है। हम्म, हम्म।
हाँ। अच्छा। मतलब? नहीं। कैमरे में रिकॉर्डिंग होगी वो आया नहीं तो। हाँ। नहीं उसने तो बोला ना कि पूरे पैसे सैंक्शन लेटर आने के बाद ही मिलेंगे। हाँ कैमरे में रिकॉर्डिंग होगी ना उनकी वाले में। तो पेपर तो उसके पास पहले से ही है। अच्छा वो जो आएँगे सब बैंक की तरफ से आएँगे, अब उनकी तरफ से आपको नहीं आएगा। हाँ बताया उसने कि सब पैसे बैंक में, बैंक में भी होकर आए। हाँ। हाँ नहीं मैं दो तीन असिस्टेंट मैं देख सकती हूँ क्लास ले रही हूँ।
ठीक है, तो ये होते हैं हम लोगों के Acid Halides. और अगर मान लेते हैं यहाँ पे आपके पास इसी तरीके का काम होता R C double bond O और यहाँ पे अगर होता एन एच टू, तो इस एन एच टू की प्रेजेंस की वजह से ये जो पर्टिकुलर स्पीशीज होती इसको हम लोग क्या कहने लगते आप लोगों के अमाइड्स, राइट। अच्छा, अब आगे गाड़ी बनाते हैं हम लोग एनहाइड्राइड्स की तरफ से। तो एनहाइड्राइड्स को एक्चुअली हम लोग लास्ट में देखेंगे, उसमें मुझे तुम्हें कुछ रिएक्शंस करके उस चीज़ को दिखाना है, तो फिलहाल अभी इन दोनों पे बातचीत करते हैं। एसिड हैलाइड है आप लोगों के पास और एक है आपके पास अमाइड। किसी भी कंपाउंड को देखकर हमेशा दो ही बातचीत की जाती है। अगर मान लेते हैं कार्बन की चेन है और वो कंपाउंड अकेला है तो डेफिनेटली वो खुद एक as a functional group behave करेगा। बट अगर कार्बन की चेन है और उसमें कोई एक पहले से एक ऐसा कंपाउंड मौजूद है, ठीक है, जो आपके गिवन कंपाउंड से ज़्यादा प्रायोरिटी का है, तो ऐसे में क्या होगा, वो कंपाउंड बेचारा खुद एक लोकेंट बन जाएगा। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब हमारा given compound as a functional group behave करेगा तब उसका नाम क्या होगा, और जब वो बेचारा एज अ लोकेंट बिहेव करेगा तब उसका नाम क्या होगा, हमें ये याद रखना है। जैसे अल्कोहल्स के लिए सबको पता होता है कि हम लोग ओ एल ऑल लगाते हैं किसी के भी नाम के पीछे, बट जब वही O H as a functional group behave नहीं कर रहा है तो उसके नाम के पीछे हम लोग कौन सा वर्ड लगाना शुरू कर देते हैं, हाइड्रोऑक्सी। जैसे कीटोन्स है, अगर मान लेते हैं मेरी चेन में कोई कीटोन वाला फंक्शनल ग्रुप है तो मैं उसके नाम के पीछे क्या लगा देती हूँ, O N E O. But अगर मुझे पता है कि वो as a functional group behave नहीं कर रहा है, जो कि कल के पार्ट फाइव वाले वीडियो में मैंने ऐसे दो इलस्ट्रेशंस लिए हैं, तो एक्चुअली उसके लिए फिर हम लोग कौन सा वर्ड यूज करने लगते हैं, ऑक्सो। तो अगर आप लोगों का acid halide as a functional group behave कर रहा है तो उसके लिए जो हम वर्ड यूज करते हैं that is O Y L oil और H A L I D E halide, O Y L oil और उसके बाद H A L I D E halide. लेकिन अगर वो same species as a locant behave कर रही है तो उसके लिए जो हम लोग वर्ड यूज करते हैं that is आप लोगों का हेलो कार्बोनिल। ठीक है, वो क्या कहलाने लगता है, हेलो और फिर कार्बोनिल। अच्छा है ना नाम हेलो कार्बोनिल, सुनने में भी बराबर। और सिमिलरली अमाइड्स में भी क्या है कि अगर वो चीज एज अ खुद लोकेंट बिहेव कर रही है तो उसके लिए आप सिंपली वर्ड क्या यूज कर लेते हो, एमाइड। और अगर वही same species as a sorry as a functional group behave कर रही है तो आप यूज करते हो अमाइड। बट अगर वही same species As a functional group behave नहीं कर रही है तो उसके लिए जो हम लोग वर्ड यूज करते हैं that word is आप लोगों का कार्ब अमाइल। ठीक है, क्या वर्ड यूज करते हैं यहाँ पे? कार्ब अमाइल, ये होता है वो शब्द। तो अभी हमने कितने शब्द सीखे? हमने यहाँ पे अभी टोटल आप लोगों के कितने शब्द सीख लिए? चार। अगर एसिड हैलाइड खुद एज अ लोकेंट बिहेव कर रहा है तो उसके लिए वर्ड यूज करोगे हेलो कार्बोनिल। अगर amides as a locant behave कर रहे हैं तो उसके लिए जो वर्ड आप इस्तेमाल करोगे that will be carb amyl. ठीक है, अदरवाइज अगर वो खुद as a functional group behave कर रहे हैं तो ओ वाई एल ऑयल, ठीक है, और फिर गैप देके H A L I D halide. और अगर एमाइड है तो एमाइड में आपको एज सच मैं बता देती हूँ लिखना कैसे है। ठीक है, अब जैसे मान लो आपके पास कोई एक अल्केन है, उस अल्केन के पीछे का जो ई है वो आप वहाँ से ड्रॉप करोगे, और ई को ड्रॉप करने के बाद उसके बदले में आप जिस वर्ड का प्रयोग करोगे that will be O Y L oil, और फिर आ जाएगा H A L I D halide. ठीक है, अल्केन लिखेंगे, ई को ड्रॉप करेंगे और ई को ड्रॉप करके उसके बदले में हम वहाँ पे कौन सा वाला शब्द का प्रयोग करेंगे, आपका O Y L oil halide. और अगर यही सेम बातचीत अमाइड्स के लिए चल रही होती तो अमाइड्स में भी यही होता। हम लोग क्या करते, अल्केन के पीछे का जो ई है इसको हम लोग ड्रॉप करते, ड्रॉप करने के बाद जो भी आपका नाम होता अल्केन, जो ए एन तक जो नाम बचा उसी में बिना गैप दिए पीछे उसके लिख देते अमाइड, यानी कि नाम क्या बन जाता, अल्केन अमाइड। ठीक है, ई ड्रॉप करना है, इस बात का ध्यान रखना। क्या करना है आप लोगों को, बस ई ड्रॉप करना है, इस बात का ध्यान रखोगे। तो अभी बस इसी से रिलेटेड जो छोटे छोटे प्यारे प्यारे से एग्जाम्पल्स हैं उनको देख लो, खत्म हो जाती है बात, राइट। जैसे कि आपके पास कोई चीज ऐसी आ गई, जैसे C H three C double bond O और यहाँ पे आ गया सी एल, तो बताओ इसका नाम क्या होगा। टोटल ये दो कार्बन का है, तो दो कार्बन का है और भी हेलोजन लगा है, तो समझ जाना कि ये बातचीत किसके बारे में हो रही है, एसिड हैलाइड के बारे में हो रही है। दो कार्बन का है तो कौन सा वर्ड लगा दिए, इथैन। इथैन तक तो आपको उसका नाम लिखना ही है, और उसके पीछे ओ वाई एल और फिर आ जाएगा वर्ड क्लोराइड, इथेनॉइल क्लोराइड, ये इस तरीके से। ठीक है, फिर अगर मान लेते हैं कुछ ऐसा लिखा है C H three C H two C O B R, तो अगर तुम्हें इसका नॉमेनक्लेचर करना है तो टोटल कार्बन कितने हैं, इंक्लूडिंग ये वाले को, इंक्लूडिंग ये वाले को, मतलब जो कार्बोनिल ग्रुप होता है, कार्बोनिल का मतलब सी डबल बॉन्ड ओ, उसे हम कार्बोनिल ग्रुप कहते हैं। तो कार्बोनिल ग्रुप का जो कार्बन है उसको इंक्लूड करोगे और इंक्लूड करके टोटल तीन कार्बन होते हैं, तो इसके लिए आप जो वर्ड यूज करोगे that will be propane, और उसके बाद ओ वाई एल ऑयल, और उसके बाद फिर क्योंकि यहाँ पे ब्रोमीन है तो ब्रोमीन के लिए जो वर्ड हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे that would be bromide.
ठीक है, वो कौन सा शब्द हो जाएगा? ब्रोमाइड। ये इस तरीके से। अभी यही सेम बातचीत अमाइड्स के लिए भी देखो वैलिड है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास होता H C double bond O N H two, तो यहाँ पर एन एच टू और सी डबल बॉन्ड ओ, ये पूरी की पूरी चीज अगर आपको साथ साथ दिख रही है तो समझ जाना मैं किसकी बात कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ अमाइड्स की। अगर सिर्फ एन एच टू दिखता है तो क्या होता है वो हम कल की क्लास में देखेंगे, बट आज सी डबल बॉन्ड है और सी डबल बॉन्ड के साथ में आपको एन एच टू देखने को मिल रहा है, ठीक है। So therefore they are classified as amides, acid amides भी बोलते हैं कई लोग। अब इंक्लूडिंग this carbonyl carbon, हमारे पास तो ओवरऑल एक ही कार्बन है, तो अगर मैं इसका IUPAC नेम देखूंगी तो IUPAC नेम क्या हो जाएगा, एक कार्बन का है इसीलिए मिथेन, पीछे का ई ड्रॉप हो जाएगा और वर्ड वहां पे यूज होगा आपका एमाइड, मिथेन अमाइड, ठीक है। सिमिलरली अगर कोई चीज ऐसी होती C H three C double bond O और यहाँ पे एन एच टू, तो इस कार्बोनिल कार्बन को अगर मैं इंक्लूड करूं तो टोटल कितने कार्बन बैठते हैं, दो कार्बन। तो दो कार्बन के साथ ये चीज कैसी हो जाती है आप लोगों की इथेन, उसके पीछे का ई ड्रॉप करो और वहां पे जो वर्ड लग जाता है that would be amide, ethane amide. तो याद रखना कार्बोनिल कार्बन को काउंट करना है और उसको काउंट करके आपके पास जो टोटल बनता है उस टोटल का आपको क्या करना है, बस वहां पे लिख देना है ई ड्रॉप करके, that's all, ठीक है। अब इसमें में इथेनामाइड मतलब एसिड अमाइड्स और एसिड हेलाइड्स, इन दोनों से रिलेटेड कुछ कॉमन नॉमेनक्लेचर देख लो, ठीक है। कॉमन मतलब कुछ न्यूमेरिकल्स देख लो। कॉमन नॉमेनक्लेचर जो होता है, आप यूजुअली ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जब आते हो, आप एक एक नॉमेनक्लेचर को जब पढ़ते हो तो उस वक्त हम लोग क्या करते हैं, हर चैप्टर में उनके IUPAC Nomenclature को नहीं पढ़ाती हूँ मैं, IUPAC क्योंकि अभी मैं पढ़ा दे रही हूँ ना, तो उस चैप्टर में मैं रिपीट क्यों पढ़ाऊंगी, तुम खुद सोचो, तुम्हें तो उतना आना चाहिए। अगर मेरे को रिपीट ही पढ़ाना होगा तो तुम्हें नहीं लगता कि मुझे अभी IUPAC एक अलग से चैप्टर लेने के बजाय मुझे तभी हर चैप्टर की स्टार्टिंग में पढ़ाते रहना चाहिए फिर, राइट। अच्छा, अब आगे कंटिन्यू करते हैं। तो ये आप लोगों के पास कंपाउंड है, आपको साफ साफ देखते बराबर समझ रहा है कि सी डबल बॉन्ड है। अच्छा देखो, इस पोजीशन पे कहीं भी कार्बन नहीं है, बट समझ जाओ कि हर पॉइंट एक कार्बन को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये आपको देखने को मिल रहा है। तो देखते बराबर समझ में आ गया कि ये एसिड हैलाइड का केस है। अब मुझे यहाँ पे क्या करनी है, नंबरिंग करनी है, तो यहाँ से मैं वन नंबर स्टार्ट करूंगी, टू नंबर। अब देखो टू के बाद मेरे पास ऑप्शन है थ्री देने का, क्या कल की क्लास यानी कि पार्ट फाइव वाले वीडियो में तुम थोड़ा देखना, उसमें मैंने चीख चीख के बताया है कि थर्ड नंबर कभी भी रिंग पर नहीं आएगा या कोई भी नंबर चेन से चेन में ही जाएगा, चेन से आप उसको रिंग में नहीं घुमा सकते। तो तीसरा नंबर मैं नीचे लाऊं, इससे बेटर है कि मैं अपने तीसरे नंबर को यहाँ ऊपर ले जाती हूँ और चौथा नंबर यहाँ। तो एज अ रिजल्ट ये जो मेरी रिंग है, ये जो मेरी रिंग है, ये रिंग किसके जैसे बिहेव करने लगी, एज अ लोकेंट बिहेव करने लगी। कौन सी पोजीशन पे है, सेकंड पोजीशन पे है। और रिंग का नाम क्या होगा, मतलब पहले पोजीशन लिखती, क्योंकि रिंग है इसलिए वर्ड साइक्लो यूज करना पड़ेगा। छह कार्बन का है, so therefore we are using the word hexyl. और टोटल कितने कार्बन है, यहाँ पे चार कार्बन है, तो यहाँ पे हम कौन सा वर्ड यूज करेंगे आपके लिए, ब्यूट। ब्यूट के बाद डबल बॉन्ड थर्ड पोजीशन पे है, तो ब्यूट और उसके बाद थ्री और यहाँ पे आ जाएगा ई एन, ठीक है। अच्छा, आखिरी का ई का क्या करूँ, मतलब ई ऐसे लिखूं कि नहीं लिखूं? तो याद रखना, हम लोग जब Acid Halides की या फिर जब अमाइड्स की नॉमेनक्लेचर करते हैं तो ये आखिरी का ई ड्रॉप करते हैं, उसके बदले में आप वर्ड लगाओगे ओ वाई एल ऑयल। अब चाहो तो वो फर्स्ट नंबर पे है, तुम पोजीशन मेंशन कर सकते हो, नहीं तो फिर गैप देके सीधा क्या लिख सकते हो, bromide. This will be the nomenclature. ये ऐसा होगा। तुम याद रखना कि आप अभी जितनी भी IUPAC Nomenclature पढ़ोगे, कभी भी जो बेसिक फंडामेंटल रूल्स हैं वो बेसिक फंडामेंटल रूल्स कभी चेंज नहीं होंगे। बेसिक फंडामेंटल रूल्स कभी चेंज नहीं होंगे का मतलब कि आपको पहले पोजीशन का नाम लिखना है, फिर आपको लोकेंट्स के नाम लिखने हैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, राइट। ये फंडामेंटल रूल्स कभी चेंज नहीं होते। हाँ, आपके पास कार्बन की चेन वेरी होती जाएगी, ये सब वेरिएशन आपको देखने को मिलते जाएँगे, बट जो बेसिक्स है वो बेसिक्स कभी चेंज नहीं होंगे, ठीक है। ओके, तो अभी जैसे मान लेते हैं ये आप लोगों के सामने दो स्ट्रक्चर्स मैंने दिए, इनका तुम्हें IUPAC Nomenclature करना है। सबसे पहले आपको वन नंबर देना है, तो वन नंबर तो देखो ये जो सी डबल बॉन्ड ओ वाला जो सी होता है ना वहीं पे दे देते हैं। अब बात आती है सेकंड किसको देंगे, तो उसके बाजू वाले को देंगे। अब बात आती है थर्ड किसको देंगे, तो थर्ड में अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि नीचे वाले को दे देना चाहिए, तो नीचे वाले को देके मुझे क्या फा-, फायदा मिलेगा, सोचो। वन टू नीचे में आ गए थ्री, बात खत्म, तीन कार्बन का यार क्या मतलब। तो थर्ड हम इसको देंगे। अब थर्ड देने के बाद अब डिसीजन लेना है फोर्थ किसको दे। फोर्थ हो सकता है कोई स्टूडेंट एक ऊपर वाले इस कार्बन को दे दे, बट क्या मिलेगा, हमें लॉन्गेस्ट चेन चाहिए, तो लॉन्गेस्ट चेन भी मिल रही है इसको फोर देने से, और साथ ही साथ में ट्रिपल बॉन्ड भी तो मिल रहा है। तो इसीलिए इस बार जो आप लोगों की लॉन्गेस्ट चेन होगी वो लॉन्गेस्ट चेन ये होगी, ये बराबर ये होगी, ठीक है। अच्छा, और ये जो है आप लोगों के, ये एक कार्बन वाला, ये क्या होगा आपका लोकेंट होगा। ये एक कार्बन वाला आपका क्या होगा, लोकेंट होगा, ये इस तरीके से, ठीक है। ये आपके क्या हो जाएँगे, लोकेंट हो जाएँगे। कौन सी पोजीशंस पे लगे हैं ये लोकेंट, आपके थर्ड और सेकेंड पोजीशन पे लगे। सो देयरफॉर इसका नाम क्या हो जाएगा, टू कॉमा थ्री बराबर, और उसके बाद वर्ड आ जाएगा डाई, और यहाँ पे आ जाएगा आप लोगों का मिथाइल। अच्छा सॉरी, मैंने डाई और मिथाइल के बीच में गैप दे दिया, गैप नहीं देना है, डाई मिथाइल। अच्छा, और कोई लोकेंट है क्या? नहीं। अभी सीधे कार्बन की चेन, कितने कार्बन की चेन है गिन लो, पाँच कार्बन की चेन है। So its name will be what, आप लोगों का पेंट। पेंट के बाद फोर्थ पोजीशन पे वाई एन, वाई एन के बाद वैसे मुझे ई लगाना चाहिए, बट ई लगा के मुझे क्या मिलेगा, कुछ भी नहीं, राइट। तो इसके बाद मैं सिंपली यहाँ पे क्या लगा दूँगी, ओ वाई एल ऑयल, और आखिरी में आयोडीन है तो आयोडीन नहीं लिखते, उसको लिखेंगे आयोडाइड। डन। ये इस तरीके से एसिड हैलाइड का नॉमेनक्लेचर करना है। ये जो आई कैपिटल लेटर्स में है इसको स्मॉल लेटर्स में कर देते हैं, ये ऐसे। अब बारी आती है ये जो ऊपर में एक और स्ट्रक्चर मैंने बनाया है, इसका IUPAC Nomenclature करने की। तो अगेन है, पहले आप नंबरिंग करो, आपने इसको नंबरिंग की वन, इसको नंबरिंग की टू। देखो अगर ऊपर जाओगे तो एक कार्बन मिलेगा, नीचे आओगे एक कार्बन मिलेगा, सीधा जाओगे एक कार्बन मिलेगा। तो यहाँ पे लॉन्गेस्ट चेन इकलौती यही पॉसिबल है। और ऊपर या नीचे या सामने जाने से ऐसा कोई फायदा तो हो नहीं रहा है कि डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड भी मैडम मिल रहे हैं, तो अपनी ना लॉन्गेस्ट चेन को आप भूलो, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड का ख्याल रखो, ऐसा भी कुछ नहीं है। तो इनडायरेक्टली ये जो दो लोग हैं, एक ये और एक ये, ये दोनों के दोनों आप लोगों के एक एक कार्बन के हैं, और ये दोनों के दोनों आप लोगों के क्या बन गए हैं, लोकेंट बन गए हैं। क्या बन गए हैं आप लोगों के, लोकेंट। तो टोटल कितनी हो गई यहाँ पे, दो कार्बन, दो लोकेंट हो गए। So its name would be two comma two. यहाँ पे वर्ड आ जाएगा आप लोगों का क्या, डाई मिथाइल, छोटा सा डैश देने के बाद, और टोटल तीन कार्बन है तो वर्ड आ जाएगा propan, P R O P A N O Y L, और क्योंकि क्लोरीन है इसीलिए इसका नाम आ जाएगा क्लोराइड। ये इसका नॉमेनक्लेचर है। तो तुम्हें नहीं लगता कि जो बेसिक फंडामेंटल रूल्स हैं इस नॉमेनक्लेचर के वो फॉलो हो रहे हैं? बिल्कुल हो रहे हैं, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं जिसमें मैक्सिमम स्टूडेंट्स गलती करते हैं। मैं बोलती भले ही हूं कि गलती करते हैं, तुम सुनते जरूर हो कि गलती करते हैं, पर जब तुम लोगों का पेपर लिया जाए या जब तुम लोगों के सामने सवाल को रखा जाए तो उस दिन भी देखना तुम लोग गलती ही करोगे।
ठीक है, तो वो गलती ताकि नहीं होनी चाहिए, इसीलिए बार बार इस टाइप के क्वेश्चंस लिए जाते हैं। अब जैसे मैंने लेना है कार्बन नंबर वन, तो ये हो गया कार्बन नंबर वन। अब मुझको लेना है कार्बन नंबर टू, ये मैंने ले लिया कार्बन नंबर टू। अब ध्यान से सुनो, कई लोग क्या करेंगे, कार्बन नंबर थ्री के लिए वो ये वाला रास्ता चुनेंगे। चलो ये हम लोग हमारी लॉन्गेस्ट चेन के लिए ये वाला पाथ सिलेक्ट करते हैं, बट कतई नहीं, ये आप लोगों की लॉन्गेस्ट चेन नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती मैडम, है तो मैक्सिमम कार्बन। ये इसीलिए नहीं हो सकती क्योंकि अगर आपने थर्ड नंबर इसको दे दिया तो इसमें डबल बॉन्ड आ रहा है, भले ये लॉन्गेस्ट हो या भले ये लॉन्गेस्ट ना हो। तो यही तो हमने सीखा है कि अगर डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है तो डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को भाई तुम इंक्लूड करो। डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को इंक्लूड करने से क्या होगा, तुम्हारी जो कार्बन की चेन है भले वो लॉन्गेस्ट ना हो चलेगा, ठीक है, लेकिन डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड आना चाहिए। तो वो जो सीधा पाथ कवर करने का भूत होता है ना, वो भूत कई स्टूडेंट्स के अंदर होता है, वो उनको समझता नहीं है कि वो चीज़ नहीं करनी है, उसको वो करते हैं और जिसके करने की वजह से उनके जो आंसर्स हैं वो कैसे आते हैं, गलत। ठीक है, तो याद रखना डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड छूटना नहीं चाहिए। ठीक है, चलो आगे बढ़ो। अब क्या हो जाएगा, अब मुझे इसका नॉमेनक्लेचर लिखना है। ठीक है, तो कौन कौन सी पोजीशंस पे है आप लोगों को पहले ये चेक करना है। तो बेसिकली don't you think कि ये जो पूरा का पूरा पार्ट है, ये पूरा का पूरा पार्ट एक लोकेंट बन गया, और वो भी कैसा लोकेंट बन गया, ये आप लोगों का एक आ, वैसे तो तीन कार्बन का लोकेंट है ये, ठीक है। अगर मैं इसका प्रॉपर IUPAC Nomenclature करूँ तो देखो इसको कैसे लिखेंगे। सेकेंड पोजीशन से लोकेंट है, तो जिस पोजीशन से आपका लोकेंट कनेक्टेड है उसको हम लोग दे देते हैं वन नंबर, ये हो गया वन नंबर। अब उसके बाद मुझको इसको देना है सेकंड नंबर, तो अब ये जो मेरा बेचारा ये है इसको तो कोई नंबर मिल ही नहीं पाया, तो ये मेरा बेसिकली क्या बन गया, सब लोकेंट बन गया। तो तुमको ये चीज सिखाई गई है कि सब लोकेंट की नंबरिंग कैसे करते हैं, एकदम IUPAC Nomenclature के जो स्टार्टिंग के वीडियोस थे ना उसमें देखना, मैंने सिखाया ना लोकेंट फिर सब लोकेंट कैसे नंबरिंग करते हैं। तो पहले मैं नाम लिखूंगी सब लोकेंट का, पहले तो पोजीशन लिखते हैं कि जिस पोजीशन से आपका लोकेंट कनेक्टेड है, सेकंड पोजीशन से लोकेंट कनेक्टेड है, उसके बाद उसका जो सब लोकेंट है उसका नाम लिखते हैं। तो इसमें सब लोकेंट एक कार्बन का है, वो भी फर्स्ट पोजीशन से कनेक्टेड है, तो वन यहाँ पे मिथाइल। उसके बाद आपके लोकेंट का नाम, तो लोकेंट तो यार दो ही कार्बन का है, इसीलिए वर्ड आ जाएगा ethyl, bracket close. Total carbon कितने के हैं, तो ये है आप लोगों का प्रोप, प्रोपाइल यानी कि P R O P prop, और उसके बाद यहाँ पे क्या आ जाएगा सेकंड पोजीशन पे ई एन इन, और उसके बाद क्या आ जाएगा O Y L oil. Gap देने की नीड नहीं थी, अगेन मैंने गैप दे दिया, E N O Y L, और पीछे में क्या आ जाएगा ब्रोमाइड। अब ध्यान रखना इस क्वेश्चन में दो टाइप की मिस्टेक्स हो सकती हैं।
इस क्वेश्चन में जो पहली मिस्टेक नंबर वन होती है वो लॉन्गेस्ट चेन को सिलेक्ट करने में हो जाती है। ठीक है, हमें लगता है कि लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करनी चाहिए तो हम लोग वो डबल बॉन्ड वाली चेन को लॉन्गेस्ट में कंसिडर नहीं करते और डबल बॉन्ड को लोकेंट बना देते हैं। तो ये एक पहली मिस्टेक। और मिस्टेक नंबर टू यहाँ पे नॉर्म लिखते वक्त हो जाती है। वी हम लोग क्या करते हैं, जो बेसिक IUPAC के नियम है हम उस नियमों को इग्नोर कर देते हैं और हम लोग यहाँ पे सब लोकेंट को कंसिडर ही नहीं करते। हमारा दिमाग कैसा चलता है कि अच्छा ये जो आप लोगों का लोकेंट है ये टोटल तीन कार्बन का है, तो चलो इसको नाम दे देते हैं प्रोपाइल। तो यार यहाँ पे नाम प्रोपाइल नहीं देना है, आपका जो लोकेंट है जिस कार्बन से अटैच्ड होता है तुरंत उसी कार्बन को वन नंबर देते हैं। वन के बाद हमें टू देना होता है, टू मैंने दे दिया, अब एक थ्री तो ऊपर मैं जा नहीं सकती ना कूद कर, तो जिस बेचारे को नंबरिंग ही नहीं मिल पाई वो मेरा क्या बन जाएगा, सब लोकेंट बन जाएगा, बराबर। ये इस तरीके से काम होता है, ठीक है। तो ये दो मिस्टेक्स थी जो एक स्टूडेंट इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कर सकता है, बराबर। ये दो मिस्टेक्स के पॉइंट हैं, तो ध्यान रखना ये मिस्टेक के पॉइंट हमेशा होते हैं, जरूरी नहीं है कि Acid Halides के केस में ही हो रहे हैं। ये मिस्टेक के पॉइंट्स आप कहीं भी कर सकते हो, कहीं भी मतलब कहीं पे भी, ठीक है। अच्छा, अब ये हो गया आपका C double bond O C L, एक minute, hmm, C double bond O और यहाँ पे आ गया सी एल, और दूसरा हो गया यहाँ पे आप लोगों के पास एक रिंग, और यहाँ पे आ गया कार्बन, यहाँ पे आ गया सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे आ गया सी एल। अब तुम मुझे बताओ यहाँ पे अगर इसका नॉमेनक्लेचर करना हो तो कैसे करेंगे। पहली बात तो दोनों नॉमेनक्लेचर में डिफरेंस क्या है। डिफरेंस ये है कि यहाँ पे ये जो आपका फंक्शनल ग्रुप है ये एक कार्बन की चेन से कनेक्टेड है, बराबर, और यहाँ पे जो ये फंक्शनल ग्रुप है ये डायरेक्टली रिंग से कनेक्टेड है, ठीक है। तो डायरेक्टली रिंग से कनेक्टेड होने पर और डायरेक्टली चेन से कनेक्टेड होने में क्या डिफरेंस पड़ता है? तो जो चीज वाया चेन कनेक्टेड है उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता, उसमें तो आप जो रूल्स फॉलो कर रहे हो वही रूल फॉलो करो। सी डबल बॉन्ड ओ को नंबर देते हैं वन, उसके बाजू वाले कार्बन को नंबर देते हैं टू, और फिर थ्री नंबर अगर मैं देने जाऊं तो मैं रिंग में एंट्री ले ले रही हूं, तो रिंग में एंट्री नहीं होती, आपका रिंग बेचारा क्या बन जाएगा उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए, क्या बन जाएगा, लोकेंट बन जाएगा, ठीक है। तो इसको हमने बना दिया लोकेंट। अब इसका नाम लिखना बहुत ही आसान है, क्या हो गया इसका नाम, टू साइक्लो, छह कार्बन का है इसीलिए वर्ड आ गया हेक्साइल, ठीक है। और उसमें आपकी जो बाहर की चेन है उसमें कितने कार्बन है, दो कार्बन है, तो इथेन, और उसके बाद ओ वाई एल ऑयल, और यहाँ पे वर्ड आ गया क्लोराइड।
डन। लेकिन अब उसमें देखो मिस्टेक होने का पॉइंट, अब मिस्टेक देखो कहाँ पे होती है। मिस्टेक लोग क्या करते हैं, सेम यही पैटर्न, सेम यही रूल लेफ्ट हैंड साइड के लिए भी अप्लाई करते हैं कि मेरे पास एक कार्बन का है और एक कार्बन का है और रिंग को मैं पेरेंट में ले नहीं सकता, तो चलो एक काम करते हैं, मैं अपनी रिंग को लोकेंट बना देता हूँ। So they write it as one cyclohexyl और उसके बाद एक कार्बन का है इसीलिए they write it as methanoyl chloride, ये ऐसे वो लिख देते हैं। डन, ये उनका नॉमेनक्लेचर होता है। अरे यार ऐसे नहीं करना है, ठीक है, याद रखना ऐसे नहीं करना, ये गलत है। आपका फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली रिंग को कनेक्टेड है, डायरेक्टली रिंग को कनेक्टेड है, ठीक है, डायरेक्टली। तो ऐसे में एकदम ध्यान से याद रखना कि जब ये डायरेक्टली कनेक्टेड वाला केस आता है तो जो इसका करेक्ट नॉमेनक्लेचर होगा वो कैसा होगा, आपकी जो, अ, रिंग है वो रिंग आपकी मतलब ऐसे लिखी जाएगी साइक्लोहेक्सेन, और उस रिंग के बाहर में जो फंक्शनल ग्रुप है उस फंक्शनल ग्रुप के पास अपना खुद का कार्बन है वो भी एक, ठीक है, तो उसके लिए हम जो वर्ड यूज करेंगे that will be carbonyl, और क्योंकि एक हेलोजन है so it will be written as chloride. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें गड़बड़ाना मत इस प्रकार के नॉमेनक्लेचर में। ये इस टाइप के ही क्वेश्चंस अगर देना हो तो एक टीचर देता है ताकि एक student max to max confuse हो सके। और दूसरा जो नॉमेनक्लेचर एक टीचर दे सकते हैं वो ये वाला देते हैं। ये वाला नॉमेनक्लेचर मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ कि अगर आपके पास more than three, more than three, sorry, more than two same type के फंक्शनल ग्रुप है जिनके पास वो भी डायरेक्टली कार्बन की चेन से अगर वो कनेक्टेड हैं, तो ऐसे लोगों का नॉमेनक्लेचर हम IUPAC के अकॉर्डिंग थोड़ा अलग तरीके से करते हैं। क्या होता है अलग तरीका? टोटल यहाँ पे तीन कार्बन है, let them one two and three, so their name are going to be what, P R O P A N E, propane, पूरा उनका नाम हम लिखेंगे। और आफ्टर राइटिंग देयर नेम, ठीक है, वहाँ पे हमने पहले उनका पूरा नाम लिख दिया और उसके बाद फिर नंबर दे देते हैं वन टू थ्री डैश, क्योंकि तीन है तो वहाँ पे हम लोग वर्ड यूज करते हैं ट्राई, और फिर उसके लिए वर्ड यूज कर लेंगे कार्बोनिल क्लोराइड। क्यों हमने यहाँ पे वर्ड कार्बोनिल क्लोराइड यूज किया, क्यों यहाँ पे मैंने वर्ड कार्बोनिल क्लोराइड यूज किया? क्योंकि मैंने अभी अभी बताया था जब आपका, अ, क्या कहते हैं, अ, फंक्शनल ग्रुप, ठीक है, जब आपका फंक्शनल ग्रुप, ठीक है, डायरेक्टली अटैच्ड हो डायरेक्टली, तो उसके लिए हम वर्ड क्या यूज करते हैं, कार्बोनिल क्लोराइड। याद रखना जब भी दो से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली कार्बन की चेन से कनेक्टेड है और ब्रांचिंग नहीं हो तो ये वाला तरीका आपको यूज करना होता है। यही सेम चीज मैंने तुम लोगों को इसमें भी सिखाई थी जब हम लोग एसिड का नॉमेनक्लेचर सीख रहे थे, ठीक है, उस वक्त भी बताया था। चलो अब ये वाला एक और है, आ, इसको बनाओ जरा, ये थोड़ा पॉज करो वीडियो, खुद बनाओ और फिर टैली करो कि आंसर सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। प्रवचन मत सुनना, ठीक है। अगर खुद बना बना के देखोगे तभी तुम्हें पता चलेगा कि तुमने अभी तक के जो क्लासेस की, उस क्लासेस से जो आपने नॉमेनक्लेचर सीखा वो आपके कोई काम आ भी रहा है कि नहीं आ रहा है, या फिर ये चीज़ें ऐसी हो रही हैं आगे पार्ट और पीछे सपाट, ठीक है। अच्छा, ये दो नॉमेनक्लेचर है, ठीक है। तो इसके आंसर्स हम लिखते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप डिटेक्ट करना है। तो यार इन दोनों ही क्वेश्चन में एक ही फंक्शनल ग्रुप है, वो है आपका C double bond O C L, यही आपका फंक्शनल ग्रुप है। अभी सी डबल बॉन्ड और सी एल का नियम होता है कि जो कार्बन उसका होता है बस आपको उसी पॉइंट से नंबरिंग कर देनी है। ये आपने नंबरिंग कर दी, बाजू वाले को आपने टू नंबर कर दिया। अब जब थ्री नंबर आप करने आए तो थ्री नंबर रिंग के अंदर घुस रहा है, सो it is not allowed. तो पूरी की पूरी रिंग इंक्लूडिंग उसका डबल बॉन्ड इंक्लूडिंग उसका एन ओ टू क्या बन जाएगा, एक लोकेंट बन जाएगा, ठीक है। वो बाद में टेंशन लेते हैं, लोकेंट का नाम मुझे पता है, आगे लिखना होता है, मैं लिख दूंगी, बट पहले पेरेंट का नाम लिखकर मैं खत्म करती हूँ कहानी। तो दो कार्बन का है, so its name would be ethane, O Y L oil, और पीछे आ जाएगा C H L O R I D E chloride. ये हो गया। अच्छा, अब उसके बाद की कहानी सुनो। अब ये जो मेरी रिंग है, ये रिंग पूरी की पूरी मेरी क्या बन चुकी है, लोकेंट बन चुकी है। बट मुझे दिख रहा है कि रिंग में रिंग के अलावा डबल बॉन्ड भी है, रिंग में एन ओ टू भी है, तो इसका मतलब यहाँ पे सब लोकेंट बनाना पॉसिबल है। तो थोड़ा ध्यान से काम करेंगे। रिंग जिस कार्बन से या कार्बन जिस रिंग, दोनों जिस पॉइंट से कनेक्टेड है उसको हम देते हैं वन नंबर। लोकेंट की भी तो नंबरिंग करनी पड़ती है खुद की। अब मेरे पास दो ऑप्शन है, मैं वन नंबर देने के बाद एंटी क्लॉकवाइज जाऊंगी और एन ओ टू को मैं सेकेंड नंबर दे दूंगी, या फिर मेरे पास एक और ऑप्शन है कि मैं क्लॉकवाइज जाऊं और उसके कार्बन को मैं सेकेंड नंबर दूं। तो मैं किसको सेकेंड नंबर दूं, एन ओ टू को, या फिर मुझे एन ओ टू को लोएस्ट पोजीशन पे रखना चाहिए कि डबल बॉन्ड को लोएस्ट पोजीशन पे रखना चाहिए। तो मैं जानती हूं कि N O two versus double bond में प्रायोरिटी किसकी ज्यादा है, एन ओ टू की, या फिर एन ओ टू के जगह कल को मान लेते कोई दूसरी भी चीज होती तो भी प्रायोरिटी किसकी ज्यादा होती, एन ओ टू की ही होती। तो सेकेंड नंबर इसको मिलेगा, थर्ड नंबर इसको मिलेगा और इसको मिलेगा फोर्थ नंबर, ये ऐसे। तो अगर मैं पूछूं कि तुम्हारा लोकेंट कौन सी पोजीशन पे कनेक्टेड है, तो तुम बोलोगे लोकेंट सेकंड पोजीशन पे है, बट लोकेंट के पास तो सब लोकेंट भी है। तो पहला सब लोकेंट कौन है, नाइट्रो, वो भी कौन सी पोजीशन पे, सेकंड पोजीशन पे। तो नाम क्या हो जाएगा आप लोगों का, बताओ यहाँ पे टू।
नाइट्रो, ठीक है, ये डन हो गया। और उसके बाद फिर क्या आ जाएगा, साइक्लो, ये आ गया साइक्लो वर्ड। अच्छा ये जगह कम पड़ जाएगी तो इसको थोड़ा पीछे खिसका देते हैं। ये हो जाएगा आप लोगों का हेक्स। अच्छा डबल बॉन्ड है, कौन सी पोजीशन पे, फोर्थ पोजीशन पे, four E N Y L, क्योंकि लोकेंट है, फिर ब्रैकेट क्लोज, और उसके बाद आप लोगों का ये पेरेंट यानी कि कौन हो गया, इथेनॉइल क्लोराइड, ये इस तरीके से, ठीक है, डन। अब मुझे करना है इसका नॉमेनक्लेचर, तो इसका नॉमेनक्लेचर चलो आ जाते हैं, शुरू करते हैं। तो बहुत ही सिंपल है, ध्यान रखना, इस बार आपका जो फंक्शनल ग्रुप है C double bond O C L, वो डायरेक्टली रिंग से अटैच्ड है। और अभी अभी मैंने तुम्हें ऊपर डायरेक्टली रिंग से अटैच होने वाले केसेस बताए हैं, सो don't go bad. अच्छा ये इसको मेरे को देखो नंबरिंग मेरे को करनी है, तो नंबरिंग वन तो इसी को करेंगे। क्यों इसको वन करेंगे? अरे यार क्योंकि वो चीज डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप से अटैच है ना। अब बात आती है सेकंड नंबर देने की, तो सेकंड नंबर वैसे तो मेरे को ब्रोमीन को देना चाहिए था क्योंकि अभी अभी मैंने ऊपर कहा, बट परंतु अगर मैं डबल बॉन्ड में से एक को वन दे चुकी हूँ तो जब तक डबल बॉन्ड की दूसरे की नंबरिंग खत्म नहीं हो जाती आप उसको छोड़कर नहीं जा सकते। तो मजबूरीवश यहाँ पे ब्रोमीन को मुझे फोर्थ पोजीशन देनी पड़ी। तो क्या जाएगा इसका नाम, फोर डैश ब्रोमो, ये बन गया आपका लोकेंट। उसके बाद मुझे नाम किसका लिखना है, आपकी रिंग का। सो रिंग का नाम क्या हो जाएगा, साइक्लो। उसके बाद क्या आ जाएगा, ब्यूट वन ईन, बराबर। अब ध्यान से सुनना, जब भी आपका C double bond O C L directly ring से अटैच्ड होता है तो हम ये जो वर्ड ई है इसको नहीं ड्रॉप करते, we don't drop, ठीक है, हम इसको ड्रॉप नहीं करते। और बिना ड्रॉप किए हम आगे एक वर्ड लिख देते हैं, that is आप लोगों का कार्बोनिल, और वहां पे पीछे वर्ड लगा देते हैं एसिड, ठीक है। यही सेम काम मैंने यहाँ देखो ऊपर भी किया था, यहाँ पे भी मैंने एक एग्जाम्पल लिया था, ये देखो यहाँ पे मैंने लिया था कार्बोनिल क्लोराइड। अच्छा यहाँ पे मुझे क्लोराइड लिखना था, सॉरी मैंने एसिड लिख दिया। सो कार्बोनिल क्लोराइड ये यहाँ पे आ गया वर्ड। ये इस तरीके से ये ऐसा नॉमेनक्लेचर हमको करना है, ठीक है। तो जब आपका ये फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली रिंग से कनेक्टेड होता है तो थोड़ा सा देखो तुम्हें ध्यान ना देना पड़ेगा। बिना ध्यान दिए तुम सोचोगे कि आगे बढ़ा लेते हैं अपनी गाड़ी, तो ये इम्पॉसिबल है। आपको ध्यान से उसका नॉमेनक्लेचर आगे देखना है और आगे फिर गाड़ी अपनी बढ़ानी है। अच्छा अब जैसे यहाँ पे आ गए, ये आ गया। अब इसमें आपको आगे अपना नामांकन वगैरह पूरा लिखना है। कैसे करोगे बताओ? तो पहले तो कार्बन नंबर वन यहाँ है, कार्बन नंबर टू यहाँ है। क्या मैं नीचे जा सकती हूँ क्या कार्बन नंबर थ्री के साथ? नहीं, रिंग में नहीं जा सकते। तो ये क्या हो जाएगा, कार्बन नंबर थ्री, ये हो गया कार्बन नंबर फोर, ये हो गया कार्बन नंबर फाइव, ये हो गया कार्बन नंबर सिक्स, ठीक है। तो ये जो पूरा का पूरा मेरा नीचे का पार्ट है, ये पूरा का पूरा का नीचे का पार्ट मेरा क्या कहलाएगा, आप लोगों का एक लोकेंट कहलाएगा, ठीक है। अच्छा चलो ठीक है, लोकेंट है भैया, कोई दिक्कत नहीं। अब आगे क्या करूं, अब आगे ये गेम खेलना है कि पहले मुझे लोकेंट का नाम लिखना है। तो लोकेंट की इस पोजीशन को जहाँ से वो डायरेक्टली मेन रिंग को कनेक्टेड है, इसको वन देते हैं। अब बात आती है मैं टू किसको दूं, अब बात आती है मैं टू किसको दूं। तो देखो ये एक सब लोकेंट है, इतना तो समझते हो, वो भी आप लोगों का ये एक क्या है, सब लोकेंट है। क्या है ये आप लोगों का एक सब लोकेंट है, ठीक है। ये बात हम लोगों के भेजे में घुसती है कि हाँ ये एक हम लोगों का सब लोकेंट है। अब ये सब लोकेंट सिर्फ एक ही कार्बन का है, क्यों दो कार्बन का क्यों नहीं? अरे दूसरा कार्बन तो रिंग का है ना, तो एक ही कार्बन का है। सो इसका नाम क्या होगा? इसका नाम होगा मिथिलीन, मतलब मिथाइलिन, ऐसा मैं इसको लिख रही हूँ, ठीक है। एक मिनट को इसको लिख देती हूँ, मिथिनल, मिथिनल ये इसका नाम है। और ये कितने कार्बन का है? ये भी एक सब लोकेंट है, ये दो कार्बन का है, इसका नाम है इथिनल। अब अगर तुम क्लॉकवाइज जाते हो तो मिथिनल को थर्ड नंबर मिलता है, अगर एंटी क्लॉकवाइज जाते हो तो इथिनल को थर्ड नंबर मिलता है। Now you have to decide कि थर्ड नंबर मैं दूं किसको, तो ऑब्वियस है इथिनल अल्फाबेटिकली। तो ये हो गया सेकंड, ये हो गया थर्ड, ये हो गया फोर्थ और ये हो गया फिफ्थ, बराबर। तो पहले तो लोकेंट कौन सी पोजीशन से कनेक्टेड है? लोकेंट कनेक्टेड है सेकंड पोजीशन से। अब लोकेंट के पास जो सब लोकेंट है उनका नाम, तो ये हो जाएगा थ्री डैश, यहाँ पे वर्ड आ जाएगा इथेनल। उसके बाद मुझे दूसरे लोकेंट का नाम लिखना है, that is methanal, ठीक है। तो इसका हो जाएगा आप लोगों का फोर डैश मिथेनल, ठीक है, ये हो गया। और उसके बाद फिर क्या आ जाएगा आपके खुद लोकेंट का नाम। तो लोकेंट तो यार बहुत ही सिंपल है, साइक्लोपेंटेन, ब्रैकेट क्लोज। ऊपर कितने कार्बन है? छह कार्बन है, तो छह कार्बन के लिए वर्ड यूज हो जाएगा हेक्सोनाइल क्लोराइड। क्लोराइड ही था कि आयोडाइड था? आयोडाइड था, so it will be iodide, ये हो गया। अच्छा, अब इसमें एक बात का ध्यान रखोगे, कई लोग इसको मिथेनल नहीं कहते हुए, कई बुक्स में आपको ये चीज ऐसी भी देखने को मिलेगी, मिथिलीडिनल, मतलब तुम्हें जो प्रोनाउंस करना है या कर लो, मिथाइली डाइनिल, ये भी देखने को मिलेगा। तो this is also a correct form, ये भी एक करेक्ट फॉर्म है, ठीक है। तो डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड के साथ डील करते वक्त ज़्यादा घबराने का नहीं है, सिंपल होती है ये चीज़ें, प्यार से करो तो सब बराबर बन जाता है। जैसे मान लेते हैं आप लोगों को ये एक नॉमेनक्लेचर दे दिया, ठीक है, ये आप लोगों को दे दिया, आ, इसमें अब तुम लोगों को नामकरण करने का है, ये लो कैसे करोगे इसका नॉमेनक्लेचर। तो पहले तो समझ में आ गया कि ये एसिड हैलाइड वाला केस है। नंबरिंग करने शुरू करते हैं। So let it be one, let it be two. अब देखो, अब तुम्हारे पास ऑप्शन है, अगर तुम इस तरफ चले गए तो थर्ड नंबर दे दोगे, तुम्हारे पास ऑप्शन है, तुम नीचे आके थर्ड नंबर दे सकते हो, फोर्थ नंबर इसको दे दोगे, फाइव नंबर इसको दे दोगे, यानी कि टोटल तीन रास्ते हैं। एक ये वाला जो मैंने ऊपर पिंक पेन से इंडिकेट किया है, एक ये वाला कि थर्ड से आप लेफ्ट टर्न ले लो, और एक है आपके पास ये ग्रे कलर का कि थर्ड से आप नीचे की तरफ चले जाओ।
अभी कोई पगला ही होगा जो ये वाले ऑप्शन को करेक्ट मार्क करेगा। So this can not be a correct answer, right. अच्छा, अभी बात आती है सेकेंड रास्ते की। सेकेंड रास्ते में गए तो आपको टोटल कार्बन मिलेंगे तीन और डबल बॉन्ड आपके जेब में आ जाएगा। बट अगर आप नीचे गए तो आपको टोटल कार्बन मिल रहे हैं पांच और ट्रिपल बॉन्ड आपकी जेब में आ रहा है, राइट, ट्रिपल बॉन्ड आपकी जेब में आ रहा है। तो देयरफॉर हम नीचे वाले रास्ते को चूज करेंगे, क्योंकि double bond and triple bond में से हमें किसी एक को चूज करना था, तो हमने ट्रिपल बॉन्ड को चूज किया क्योंकि हमें लॉन्गेस्ट चेन भी तो मिल गई। तो इन that case आप लोगों का ये जो पार्ट है क्या बन गया लोकेंट, और ये वाला जो पार्ट है क्या बन गया लोकेंट। ये लोकेंट क्योंकि एक कार्बन का है और उसमें भी इसके पास डबल बॉन्ड है, तो अभी अभी मैंने बताया कई बुक्स में आपको इसका जो नाम मिलेगा, ठीक है, वो कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। ये मैंने इसका नाम लिख दिया, और ये भी एक कार्बन का है बट इसके पास कोई डबल बॉन्ड फबल बॉन्ड नहीं है, तो इसका नाम सिंपली क्या हो जाएगा, मिथाइल। डन। चलो अब इसका IUPAC Nomenclature कर दो। तो पहले लोकेंट कौन कौन सी पोजीशन पे, एक थर्ड पोजीशन पे, एक सेकंड पोजीशन पे। अब दोनों ही लोकेंट एम वर्ड से शुरू होते हैं क्योंकि दोनों ही मिथाइल हैं, तो पहली प्रायोरिटी इसको मिलेगी, ठीक है, क्योंकि एल के बाद इसके पास आई आ रहा है और इसके पास आई नहीं आ रहा है, इसलिए तो इसका नाम हो जाएगा थ्री डैश, फिर क्या वर्ड लिखेंगे आप यहाँ पे, मिथाइल, फिर टू डैश, यहाँ पे वर्ड आ जाएगा आपका ये लंबा सा इसका नाम, फिर टोटल कितने कार्बन हो गए, पांच, तो पांच कार्बन के लिए वर्ड आ गया पेंट, उसके बाद ट्रिपल बॉन्ड है फोर्थ पोजीशन पे, तो फोर वाई एन ये वर्ड आ गया, और उसके बाद फिर कौन सा वर्ड आ जाएगा, ओ वाई एल ऑयल, और फिर आ जाएगा C H L O R I D E chloride. ये हो गया आपका IUPAC Nomenclature. तो याद रखना नियम हमेशा आपको कैसे मिलेंगे, सेम ही मिलेंगे, आपको बस ध्यान रखना है, ठीक है। अभी कुछ क्वेश्चंस अमाइड्स के कर लेते हैं। वैसे मैंने बेसिक क्वेश्चन तो तुम्हें अमाइड्स के बता दिए हैं कि टोटल कार्बन आप काउंट करो including that C double bond O वाला, और उसके बाद उसके नाम के पीछे से ई ड्रॉप करो, और ई ड्रॉप करने के बाद आप वहां पे क्या लगा दो, वर्ड अमाइड, ठीक है। ये इतना तो तुमको मैंने स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ही बता दिया है, ठीक है। अच्छा, अब ये कुछ इलस्ट्रेशंस हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं जिससे ये चीजें हम लोगों को और क्लियर क्रिस्टल हो जाए कि किस तरीके से इन लोगों का नॉमेनक्लेचर हम लोगों को आगे करना है, ठीक है। जैसे कि एक ये ले लो एग्जाम्पल, और उसके अलावा एक ऐसा ले लो C H three C double bond O N H two ना लेते हुए एक एच लिया गया और उसके इस तरफ सी एच थ्री लगा दिया। देखो मैंने क्या बताया था, अमाइड क्या होता है, एन एच टू ना बाबा ना, सी डबल बॉन्ड ओ है, और उस सी डबल बॉन्ड ओ के साथ अगर आपको एन भी दिख रहा है, एन के साथ के अगर आपको हाइड्रोजन नहीं भी दिख रहे हैं या एक दिख रहा है, दिखने कितने चाहिए, दो, बट मान लो मैंने दो हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके अभी जैसे मिथाइल लगा लिया, ऐसा अगर मैंने कुछ कर दिया तो क्या वो स्पीशीज आपकी अमाइड कहलाएगी? बिल्कुल, वो स्पीशीज अभी भी आप लोगों की क्या कहलाएगी? अमाइड कहलाएगी। ठीक है, तो अमाइड नहीं होगा इस बारे में तो कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है आपके पास। अमाइड तो वो है डेफिनेटली, वो एक अमाइड है। अब आगे क्या करना है हमको, यहाँ पे नंबरिंग करनी है। तो देखो इसमें तो बहुत ही सिंपल है, वन नंबर, ठीक है, ये हो गया वन, अरे यार ये अटक रहा है बहुत, दो मिनट, ठीक है, ये हो गया वन नंबर, ये हो गया टू नंबर, और उसके बाद यहाँ पे आ गया आप लोगों का थर्ड नंबर, ठीक है, बात सिंपल। और ये बेचारी रिंग क्या बन गई, आप लोगों की लोकेंट बन गई। सो, इसका नाम क्या हो जाएगा, लोकेंट सेकंड पोजीशन पे है, सो टू डैश, और वो भी लोकेंट साइक्लिक है तो साइक्लोप्रोपाइल, और टोटल तीन कार्बन का है तो यहाँ पे वर्ड आ जाएगा प्रोपैन। अब प्रोपैन इसलिए नहीं लिख सकते क्योंकि डबल बॉन्ड आ चुका है, तो प्रॉप टू ईन, और उसके बाद फिर हम लोग वर्ड लिख देंगे आप लोगों का अमाइड, ये इस तरीके से, ये इसका नॉमेनक्लेचर है। डन। अब देखो नीचे के जो दो इलस्ट्रेशंस हैं, इन दो इलस्ट्रेशन में जो नाइट्रोजन के साथ दो दो हाइड्रोजन होने चाहिए थे, दोनों ही केस में एक एक हाइड्रोजन है और उनको रिप्लेस करके मैंने कोई भी ग्रुप लगा दिया है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। तो ऐसे केस में क्या ये लोग अमाइड्स रहेंगे क्या? तो यस they are amides, पहली बात तो ये, यस they are amides, हाँ ये हम लोगों के एमाइड्स हैं, पहला पॉइंट तो ये। दूसरा पॉइंट कि ये जो नाइट्रोजन से कनेक्टेड है, ठीक है, ये लोग भले ही हाइड्रोजन को हटाकर आए हैं, बट ये हमेशा हमेशा के लिए, जिंदगी भर के लिए इनके ऊपर एक स्टैंप लग चुका है कि तुम लोग तो हमेशा क्या कहलाओगे, लोकेंट ही कहलाओगे, चाहे कुछ भी हो जाए। तो ऐसे केस में अगर मुझे अब इसका IUPAC Nomenclature लिखना है तो इसका IUPAC Nomenclature क्या होगा? पहले लोकेंट का नाम, जो लोकेंट जो नाइट्रोजन से कनेक्टेड है। जैसे कल की क्लास में हम लोग ईस्टर्स में क्या करते थे, जो लोकेंट डायरेक्टली ऑक्सीजन से कनेक्टेड होता था उसका नाम सबसे पहले लिखते थे और पेरेंट का नाम बाद में लिखते थे। तो यहाँ पे भी वही होगा, सबसे पहले आपको क्या करना है, जो लोकेंट डायरेक्टली नाइट्रोजन से कनेक्टेड है उसका नाम पहले। तो कौन लोकेंट नाइट्रोजन से डायरेक्टली कनेक्टेड है, सी एच थ्री, तो उसका नाम मैंने लिख दिया मिथाइल। लेकिन क्योंकि वो नाइट्रोजन से कनेक्टेड है इसीलिए वहां पे वर्ड यूज करेंगे हम एन, फिर उसके बाद लिखेंगे डैश एन डैश मिथाइल, क्योंकि ये एन इंडिकेट कर रहा है कि वो लोकेंट नाइट्रोजन से कनेक्टेड है, देयरफॉर। उसके बाद अभी आपकी तो लॉन्गेस्ट चेन दो ही कार्बन की है, सो इसका सिंपल नाम हो जाएगा इथेन और उसके पीछे हमने वर्ड लगा दिया अमाइड।
डन। लेकिन हम नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में आओ। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में नाइट्रोजन के पास जो बी आर है वो तो लोकेंट है ही है, लेकिन अगर इस बार मैं लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करूँ तो ये मेरी लॉन्गेस्ट चेन होने वाली है, ठीक है, ये मेरी लॉन्गेस्ट चेन होगी। अब ये जो सी एल रहेगा ये भी तो एक लोकेंट के जैसे ही बिहेव करेगा, बराबर, ये भी तो एक लोकेंट के जैसे ही बिहेव करेगा। तो इस बार दो दो लोकेंट है, तो दो दो लोकेंट भले ही आपके पास है, लेकिन एक लोकेंट नाइट्रोजन वाला है और एक लोकेंट आपके पास कौन सा वाला है, आप लोगों का पेरेंट का लोकेंट है। तो चाहे कुछ भी हो जाए आपको हमेशा नाइट्रोजन वाले लोकेंट का नाम पहले लिखना है, चाहे अल्फाबेटिकल ऑर्डर ब्रेक ही क्यों ना हो रहा हो, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे इसका नाम क्या हो जाएगा, क्योंकि वो ब्रोमीन से कनेक्टेड है तो इसका नाम हो जाएगा एन डैश, यहाँ पे वर्ड आ जाएगा आप लोगों का ब्रोमो, ठीक है। और उसके बाद फिर आप अपने पेरेंट के लोकेंट का नाम लिखो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू डैश, यहाँ पे वर्ड आ जाएगा क्लोरो, और उसके बाद फिर अगेन आप लोगों के पास क्या आ जाएगा, तीन कार्बन है तो यहाँ पे वर्ड आ गया प्रोपैन, और प्रोपैन के बाद हमने वर्ड लगा दिया अमाइड, प्रोपैन अमाइड, ये इस तरीके से, ये इसका नॉमेनक्लेचर है, ठीक है। तो याद रखना तुम्हें जो क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं ये एज सच दिए जा रहे हैं कि आप अगर इसकी नोट्स बनाओ और अगर प्रॉपर तरीके से टाइम टू टाइम रिविजन करो तो तुम्हें कभी भी IUPAC Nomenclature में कभी भी किसी भी प्रकार की कोई भी तकलीफ अराइज नहीं हो सकती, अगर तुम प्रॉपरली काम करो तो। हाँ, अगर प्रॉपरली काम नहीं करोगे तो फिर तकलीफ आएगी, वो तो यार हर सब्जेक्ट का रहता है। अभी कुछ क्वेश्चंस रिंग वाले कर लेते हैं, क्योंकि तुम्हें तो पता है एक स्टूडेंट को अगर दिक्कत होती है तो सबसे ज्यादा दिक्कत उसको रिंग वाले सवालों में ही होती है, अ लॉट ऑफ कंफ्यूजन। वैसे उसमें कंफ्यूजन क्रिएट करने लायक कुछ है नहीं, बट टैलेंट तुम्हारे अंदर कूट कूट के भरा है। जैसे एक ये क्वेश्चन दे दिया, एक आप लोगों के पास ये एक रिंग है, अब ये रिंग मैं डायरेक्टली कनेक्ट कर रही हूँ। देखो ऊपर हमने जब आज एसिड हैलाइड पढ़ा तो उस वक्त भी मैंने क्या किया, डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप रिंग से एक बार कनेक्ट करवाया, और एक बार मैंने आप लोगों का क्वेश्चन मतलब आपका फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली रिंग से कनेक्ट नहीं करवाया। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब डायरेक्ट रिंग से कनेक्ट होंगे कोई भी फंक्शनल ग्रुप तो नाम में क्या चेंज आएगा, और अगर वो डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है तो उसके नाम में क्या चेंज आ रहा है, ठीक है। डायरेक्ट कनेक्शन और इनडायरेक्ट कनेक्शन दोनों आपको आने चाहिए। तो अभी जैसे मैं पहले वाले केस को अगर डिस्कस करूं तो उसमें कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन कहीं नहीं लिखा है, बट तुम्हें ये चीज खुद समझनी होगी कि वो जो सी ओ एन एच टू लिख के दिया है यही C O N H two आपका basically C double bond O है, ठीक है, यही आपका सी डबल बॉन्ड ओ है, ठीक है। क्या ये क्वेश्चन डायरेक्टली, क्या ये फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली रिंग से कनेक्टेड है क्या? नहीं, ये फंक्शनल ग्रुप पहले एक दूसरे कार्बन से कनेक्टेड है और फिर वो कार्बन रिंग से कनेक्टेड है। फंक्शनल ग्रुप कभी भी रिंग से यहाँ पे इस पर्टिकुलर केस में डायरेक्टली अटैच नहीं है। तो ये डायरेक्टली वाला केस है क्या? नहीं, ये इनडायरेक्ट अटैच्ड है। क्या नेक्स्ट वाला क्वेश्चन डायरेक्ट अटैच्ड है? बिल्कुल, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन डायरेक्टली अटैच्ड है। क्या उसके नेक्स्ट वाला क्वेश्चन डायरेक्टली अटैच्ड है? नहीं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन भी देखो, एक चेन है और चेन फिर रिंग से कनेक्ट हुई है, तो ये भी आप लोगों का इनडायरेक्टली अटैच्ड है। और जो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है ये भी आप लोगों का क्या है? डायरेक्टली अटैच्ड है, बराबर, ठीक है। तो अभी यहाँ पे अगर तुम्हें इसमें लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करनी हो तो लॉन्गेस्ट चेन तो आपके पास दो ही कार्बन की है, तो ऑब्वियस है कि जो तुम्हारी रिंग है, रिंग क्या बनेगी? एक लोकेंट बनेगी। लोकेंट को भी नंबरिंग करनी पड़ती है, तो मैंने लोकेंट की इस पॉइंट की नंबरिंग की वन, टू ऑब्वियस है मैं नीचे दूंगी, बराबर। सेम यही काम मुझे यहाँ भी करना है। इस पर्टिकुलर केस में मुझे लोकेंट की नंबरिंग करने की नीड नहीं है, रीजन क्योंकि कोई यहाँ पे डबल बॉन्ड या कोई सब लोकेंट ही नहीं है। तो इस केस में नॉमेनक्लेचर क्या हो जाएगा? टू, उसके बाद डैश, ये अच्छा कलर नहीं है, टू उसके बाद डैश, डैश के बाद हम लोग क्या वर्ड लिखेंगे कि आपके लोकेंट का नाम क्या है, तो लोकेंट का नाम है साइक्लो ब्यूट, ब्यूट के बाद ईन, ईन कौन से नंबर पे? वन नंबर पे, फिर वाई एल, ये लोकेंट का नाम। अभी आपके पेरेंट का नाम, वो तो दो ही कार्बन का है, तो इसका नाम हो जाएगा आप लोगों का इथेन और पीछे आ जाएगा वर्ड अमाइड, इथेनामाइड, डन। ये ऐसे। सिमिलरली अगर क्वेश्चन नंबर थ्री में मुझे नॉमेनक्लेचर करना हो तो ये और भी आसान है। थर्ड पोजीशन पे हम लोग नाम लिख देंगे साइक्लो हेक्साइल, तीन कार्बन का है तो यहाँ पे वर्ड आ जाएगा प्रोपैन और उसके पीछे आ जाएगा वर्ड अमाइड, ये ऐसे। लेकिन अब जो क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर फोर है, इसमें आपका जो फंक्शनल ग्रुप है वो डायरेक्टली रिंग से अटैच्ड है। जब भी आपका फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली रिंग से अटैच्ड हो, आप कभी भी उस रिंग का नॉमेनक्लेचर करते वक्त आप उसके पीछे का जो ई वर्ड होता है उसको आप कभी ड्रॉप नहीं करोगे। एक रिंग को एक रिंग का जैसे नॉमेनक्लेचर किया जाता है वैसे ही लिखोगे, बराबर। अच्छा, तो यहाँ पे भी मैं इसको क्या लिखूंगी? साइक्लोप्रोपेन। लेकिन अब एक डिफरेंस है, जब हमने पिछला क्वेश्चन किया तो पिछले क्वेश्चन में हमने क्या किया था, जब हम लोग Acid Halides वाले क्वेश्चन कर रहे थे तब अगर कोई भी फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली और रिंग से कनेक्टेड होता है तो हम उसके लिए कौन सा वर्ड इस्तेमाल कर रहे थे? Carbonyl chloride. क्या यहाँ पे भी हमको ऐसा ही कोई वर्ड यूज करना है क्या, कार्बोनिल जैसा? नहीं, यहाँ पे हमें कार्बोनिल जैसा वर्ड नहीं यूज करना है। यहाँ पे हम जो वर्ड यूज करेंगे that will be carbo oxamide, या फिर कह सकते हैं कार्बोऑक्सामाइड, ठीक है। क्या वर्ड यूज करेंगे? C A R B carb, O X ox, A M I D E amide, carboxamide, ठीक है। वैसे यहाँ पे भी इसके पीछे क्या लग जाएगा? कार्ब ऑक्सामाइड, ये होगा उसका नॉमेनक्लेचर, ये ऐसे।
तो जब आपका एसिड हैलाइड डायरेक्टली कनेक्टेड है तब आपको क्या वर्ड यूज करना है, कार्बोनिल और वो हैलाइड का नाम। लेकिन अगर अमाइड डायरेक्टली कनेक्टेड है तो आपको क्या यूज करना है वो आपको अभी याद होना चाहिए। ठीक है, दो तीन और क्वेश्चंस हम लोग रिंग वाले देखते हैं। जैसे ये आप लोगों के पास एक रिंग है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, ये आपका कार्बन कार्बन कार्बन, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे नाइट्रोजन। अब देखो मैंने गेम किया, मैंने नाइट्रोजन में एक भी हाइड्रोजन नहीं रखा, सब हाइड्रोजन हटा के उसके बदले में मैंने ग्रुप्स लगा दिए। तो कुछ गुना किया क्या? नहीं, उससे क्या फर्क पड़ता है। हमने तो अभी अभी इसका नॉमेनक्लेचर करना सीखा है कि अगर इस प्रकार से दोनों हाइड्रोजन या एक हाइड्रोजन हटा दिया जाए तो किस तरीके से आपको नॉमेनक्लेचर में आना है। चलो ये हो गया, ये हो गया आपका एक, ठीक है, एक और उठा लो। जैसे ये हो गई एक रिंग, यहाँ पे केकड़ा बना दिया, ये हो गया सी ओ एन एच टू, यहाँ पर ये ऊपर चला गया, ये देखो ऐसे। चलो बोलो क्या होगा इसका IUPAC Nomenclature, फटाफट बताओ। तो अब ऐसे में सबसे पहले वन नंबर इसको मिलेगा, ठीक है, टू नंबर बाजू वाले को मिलेगा, थर्ड नंबर इसको मिलेगा। ये जो पूरी की पूरी रिंग है, ये पूरी की पूरी रिंग क्या बन रही है, लोकेंट। एज वेल एज ये जो स्पीशीज है ये भी क्या बन रही है, लोकेंट, बट ये नाइट्रोजन के लोकेंट्स हैं, ठीक है। ये वाले लोग कैसे हैं, ये नाइट्रोजन के लोकेंट्स हैं। सबसे पहले आप नाइट्रोजन के जो लोकेंट्स हैं आप पहले उसका नाम लिखोगे। तो बी आर का नाम क्या होगा, ब्रोमो, और जो ऊपर में डबल बॉन्ड में दिख रहा है उसका नाम क्या होगा, इथिनल। अल्फाबेटिकली पहले कौन आता है, ब्रोमीन आता है, बी से शुरू होता है, तो नाम क्या हो जाएगा, एन, उसके बाद डैश, उसके बाद आ जाएगा ब्रोमो, फिर अगेन डैश, उसके बाद एन डैश। अब किसका नाम, इथेनल का नाम, ये हो गया इथेनल। तो इनडायरेक्टली नाइट्रोजन के जो लोकेंट्स थे उसका नाम मैंने लिख दिया। अभी जो पेरेंट है तीन कार्बन की, उसके पास भी तो लोकेंट है ना, वो रिंग। अच्छा, पहले रिंग की नॉमेनक्लेचर नंबरिंग करो, ये हो गई वन नंबर, ये हो गया टू नंबर, ये हो गया थ्री नंबर। तो रिंग कौन से कार्बन से अटैच्ड है, थर्ड कार्बन से अटैच है, तो थ्री डैश क्या हो जाएगा, साइक्लोपेंट। पेंट के बाद वर्ड आएगा थ्री डैश ई एन, और उसके बाद वर्ड आएगा वाई एल, ये नाम। और पेरेंट कितने कार्बन का है, तीन कार्बन का, तो वर्ड क्या आ जाएगा, प्रोपैन, और उसके पीछे जो वर्ड लग जाएगा that would be propanamide. So ये इसका नॉमेनक्लेचर है, एन ब्रोमो, अच्छा उसके बाद एन इथिनल और थ्री साइक्लो व्हाटएवर, ये जो भी आपने नॉमेनक्लेचर इसका किया है, ये सभी लोग इसका नॉमेनक्लेचर यही लिखेंगे, मैंने भी यही लिखा, बट ये गलत है, ठीक है। इसका नॉमेनक्लेचर आपको ऐसे नहीं लिखना है, क्यों नहीं लिखना है? क्या खराबी क्या है इसमें? आपने तो यही बताया था कि हमेशा पेरेंट वालों का नाम आप पहले लिखना। बिल्कुल पेरेंट वालों का नाम हम बिल्कुल सबसे पहले लिखेंगे, बट जब भी आपको पेरेंट एक से ज़्यादा मिल जाए, मतलब क्या कहते हैं उसको, नाइट्रोजन वाले लोकेंट एक से ज़्यादा मिल जाए, जैसे ये तभी एक पेरेंट का था एक नाइट्रोजन का था, तो आपको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर का फॉलो याद रखना है। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर को आप इग्नोर नहीं कर सकते। तो बेसिकली ये वाला जो वर्ड है ये आगे आएगा, ठीक है, और ये वाला वर्ड पीछे आएगा, ये इसका करेक्ट नॉमेनक्लेचर होगा, क्योंकि साइक्लो का सी पहले होता है और इथिनिल का ई बाद में होता है। अब ये वाले नॉमेनक्लेचर में आ जाओ तो देखो यहाँ से एक शिक्षा मिलती है कि ये जो पूरा का पूरा फंक्शनल ग्रुप है ये डायरेक्टली रिंग को कनेक्टेड है। तो जब डायरेक्टली रिंग को कनेक्टेड हो तो आपको नंबर पहले तो कहाँ दोगे, ये हो गया वन नंबर। अब बात आती है टू नंबर मैं कहाँ दूं, तो मैं ब्रोमीन के पास नहीं जा सकती क्योंकि मुझे टू नंबर ऊपर डबल बॉन्ड को देना ही पड़ेगा। जब उसके एक एंड को मिल चुका है तो उसके दूसरे एंड को भी नंबरिंग करनी पड़ेगी। इस हिसाब से ब्रोमीन मेरी कौन सी पोजीशन पे आया, सिक्स पोजीशन पे आया, तो नाम हो जाएगा सिक्स डैश ब्रोमो। अब रिंग है तो क्या आ जाएगा इसका नाम, साइक्लोहेक्सेन दे सकते थे बट डबल बॉन्ड आ गया है तो हेक्स ईन। क्या ई ड्रॉप करेंगे? नहीं, इसका ई ड्रॉप नहीं करेंगे क्योंकि ये डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप अटैच्ड है, और जब डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप अटैच होता है तो कौन सा वर्ड यूज करते हैं, कार्बोक्सामाइड। कौन सा वर्ड यूज करते हैं, कार्बोक्सामाइड। ये हो गया। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ पर क्या इस क्वेश्चन में भी आपका फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली रिंग से अटैच्ड है? बिल्कुल। अब इस रिंग को लेट से मैंने नंबर दे दिया वन। अब बात आती है मैं टू नंबर कहाँ दूं, तो कहीं भी दूं क्योंकि ये भी दो कार्बन का है, ये भी दो कार्बन का है, दोनों ही इथाइल ग्रुप्स है, तो कहीं भी दे दो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों के ही अल्फाबेटिकल ऑर्डर बराबर है। तो इसके हिसाब से मेरे पास दो दो इथाइल हो जाएँगे, तो इसका नाम क्या होगा, two comma four dash di ethyl. फिर जो आपकी रिंग, अब क्योंकि फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली रिंग से अटैच्ड है तो ई वर्ड ड्रॉप नहीं होगा, साइक्लोब्यूटेन, और उसके बाद इसके लिए वर्ड कौन सा यूज होते हैं, carboxamide. This will be its nomenclature. ये इसका नॉमेनक्लेचर है आपका, आपका ठीक है, ये इसका नॉमेनक्लेचर। एक और थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन कर लेते हैं, मैंने उसके लिए ऊपर स्पेस छोड़ी हुई थी क्योंकि यहाँ पर जैसे सी एच थ्री यहाँ पर आ गया, फिर आपके पास कार्बन ऊपर में सी एच थ्री, यहाँ पे आ गया डबल बॉन्ड, यहाँ पे आ गया सी एच, यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे फिर नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के पास ब्रोमीन, और यहाँ पे लगा दिया मैंने पी एच। पी एच का मतलब होता है बेंजीन रिंग, ठीक है। अगर बेंजीन रिंग एज अ लोकेंट बिहेव कर रही है तो हम उसके लिए कौन सा वर्ड यूज करते हैं, फिनाइल। तो बेसिकली ये जो पीएच है ये एक लोकेंट है और इसका नाम है फिनाइल। ब्रोमीन एक लोकेंट है और इसका नाम है ब्रोमो। और आप लोगों की अगर मैं चेन की बात करूं तो ये आप लोगों की लॉन्गेस्ट चेन होगी और ये बेचारा सी एच थ्री ये भी क्या बन जाएगा आप लोगों का एक लोकेंट। तो टोटल यहाँ तीन लोकेंट है। अल्फाबेटिकल ऑर्डर को फॉलो करूं तो ब्रोमीन क्योंकि पहले आता है तो नाम हो जाएगा एन डैश ब्रोमो। उसके बाद मिथाइल थर्ड पोजीशन पे है तो थ्री डैश मिथाइल, और उसके बाद एन पोजीशन पे अगेन फिनाइल है तो एन फिनाइल। टोटल कितने कार्बन की चेन है, चार। तो ब्यूट आपके सेकंड पोजीशन पे ईन और उसके बाद जो वर्ड लग जाएगा that would be आप लोगों का अमाइड। ये ऐसा ब्यूट टू इन अमाइड, ये नाम हो गया, खत्म हो गया हमारा नॉमेनक्लेचर, सिंपल, ठीक है। ये ऐसे तो अभी आप लोगों को इसमें भी ये वाला पैटर्न देखने को मिल सकता है कि लेट से आपके पास तीन कार्बन थे, तीनों कार्बन से आपने C O N H two, C O N H two directly लटका दिए। मैं हर IUPAC Nomenclature में ये वाले इलस्ट्रेशन को ले ही रही हूँ क्योंकि इसमें तुम लोगों से गलती होती है। तुम क्या करते हो, इसको अपनी लॉन्गेस्ट चेन कंसिडर कर लेते हो और इसको बना देते हो अपना लोकेंट, तो ये गलत है। जब भी हाँ ये चीज की जा सकती है अगर ब्रांचिंग आ जाए इस क्वेश्चन में तो। फिलहाल ये क्वेश्चन अनब्रांच्ड है, राइट। आपके पास more than two functional group है, वो डायरेक्टली अटैच्ड है, तीनों कंडीशंस को ये सेटिस्फाई कर रहा है। तो ऐसे केस में इसका जो नाम लिखने का तरीका होता है वो आपका रूटीन तरीका नहीं होता। इसका आप नाम कैसे लिखते हो, तीन कार्बन का है उसका नाम लिख दो, क्या होगा इसका नाम, प्रोपेन। उसके बाद नंबरिंग डाल दो one comma two comma three, tri. Tri के बाद कौन सा वर्ड हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, क्या हम लोग इसके लिए इस्तेमाल करेंगे, that will be carboxamide, ठीक है, डन, ये हो गया। तो ऊपर जब मैंने Acid Halides लिया था तो भी तुमको मैंने बताया था कि किस तरीके से उसका IUPAC Nomenclature आपको करना है, ठीक है। कब, जब आपका वो डायरेक्टली रिंग से अटैच्ड हो या फिर इस तरीके का आपको वहां पे कोई केस देखने को मिल रहा है तो। So this was all about the nomenclature of आप लोगों का व्हाट, आप लोगों का, uh, Acid Halides and Amides. अब जो आज की क्लास में मुझे तीसरा नॉमेनक्लेचर कवर करना है that was anhydride. अब क्योंकि ये वीडियो एक घंटे के ऊपर जा चुकी है तो अभी हम लोग एक काम करते हैं, इसके बाद वाली क्लास में हम लोग साइक्लिक जो ईथर्स होते हैं उसका नॉमेनक्लेचर ले लेते हैं कंटिन्यूएशन में, एक सेकेंड वीडियो में शॉर्ट सी रहेगी। और उसके बाद कल की क्लास में मैं कोशिश करूंगी कि नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स जो है अमाइन, साइनाइड, नाइट्रो, इनकी नॉमेनक्लेचर लूँ। और कल ही कल में आप लोगों का ये एसिड हाइड्राइड्स, एसिड अजाइड्स, इनका एक और वीडियो बना के कल IUPAC Nomenclature को हम खत्म कर देंगे। जो कल की लास्ट वीडियो होगी, मतलब अभी आज की क्लास कौन से पार्ट की है, पार्ट नंबर छः की है, तो पार्ट नंबर जो seven, part eight, part nine, total नौ पार्ट्स रहेंगे। तो जो आखिरी में आपका नौवां पार्ट रहेगा, ठीक है, जो आपका कल आखिरी में नौवां पार्ट रहेगा, उस नौवें पार्ट में मैं तुम्हें वो लिस्ट लिखवा दूंगी फंक्शनल ग्रुप की प्रायोरिटी की। चलो एक नौवां पार्ट छोड़ो, अपन एक टेंथ पार्ट का भी वीडियो बना लेंगे जिसमें अपन वो एक लिस्ट लिख लेंगे कि फंक्शनल ग्रुप की प्रायोरिटी की लिस्ट क्या होती है और उसके बाद उस लिस्ट के अकॉर्डिंग हम लोगों को नॉमेनक्लेचर कैसे करना होता है, ताकि तुम्हें आइडिया रहे। तो कल मुझको इनडायरेक्टली टोटल तीन पार्ट्स डालने हैं, तो ढाई घंटे का तो कल IUPAC का ही काम होगा। तुम ये मानकर चलो कि सैटरडे को मेरी तरफ से ऑफ रहेगा, तो सैटरडे का काम मैं तुम लोगों को कल के कल ही पूरा दे दे रही हूँ, ठीक है। और संडे को फिर हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, that will be general organic chemistry, या फिर देखेंगे मंडे से स्टार्ट करेंगे उसको, ठीक है। जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और जो आइसोमेरिज्म है, ये दोनों के दोनों चैप्टर्स आपके साइड बाय साइड चलेंगे, क्योंकि बिना आइसोमेरिज्म के जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अगर मैं कूद गई तो आगे जाके तुम्ही को दिक्कत होनी है, राइट। तो बेसिकली आइसोमेरिज्म के बारे में अभी तुम्हें टूटी फूटी जानकारी तो मिल ही चुकी है कि ऑप्टिकल आइसोमर्स क्या होते हैं, ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स क्या होते हैं। अभी जो तुम लोग सुबह बोर्ड्स वाली क्लास करते हो उसमें तो तुम्हें आइडिया है ही कि हाँ होता क्या है, इतना पता है। बट अब उसकी डिटेल स्टडी हम लोग आइसोमेरिज्म करके एक चैप्टर की हेडिंग देंगे और उसके तहत अब हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो from Monday onwards we are going to start GOC, ठीक है। जीओसी को थोड़ा पहले पढ़ लेते हैं और उसके बाद जीओसी के साथ साथ आपका जो चैप्टर चल रहा है that is redox, redox को खत्म होने देते हैं। After finishing the physical chemistry chapter redox, हम लोग जो नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो रहेगा आइसोमेरिज्म। सो आपका आइसोमेरिज्म और जीओसी, पहले जीओ की जीओसी के साथ साथ चलेगा redox. After finishing the word redox we will move toward the word isomers, ठीक है। आइसोमेरिज्म वाला पार्ट करेंगे, ओके। तो तब तक तुम लोग जीओसी में एक अच्छा खासा तुम्हारा अपर हैंड आ जाएगा, फिर हम लोग आइसोमेरिज्म में कूद जाएंगे। तो अभी की क्लास यहीं पे ओवर करती हूँ। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो साइक्लिक ईथर्स के बारे में रहेगा। अगर लेट से टाइम मेरे पास रहा तो मैं उसी वीडियो में एनहाइड्राइड्स और जो मैं और दो छोटे छोटों के लिए एक अलग वीडियो बनाने वाली थी उनको भी आज ही बना के फुर्सत कर दूंगी, ताकि कल तुम लोगों के पास सिर्फ नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स और प्रायोरिटी ऑर्डर वाले क्वेश्चंस आए। कल के लिए तुम्हारा काम कैसा रहना चाहिए फिर मिनिमम, ठीक है। तो अभी इस चीज को रोकते हैं फिर हम।